Hi friends, welcome to our channel Siba pharmacist. तो आज इस वीडियो पर हम बात करेंगे Dolo 650 tablet के बारे में, इसका यूज, डोज, side effects सब कुछ बताएंगे। तो वीडियो में शुरू से लेकर आखिर तक बने रहिए। चैनल पर न्यू है तो अभी हमारे इस चैनल Siba Pharmacist को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर टैप कर देना। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Dolo 650 एक ब्रांड नेम है और ये बहुत ज्यादा पॉपुलर है। अभी बात करेंगे दोस्तों इसको कौन सी कंपनी बनाती है। दोस्तों इसको बनाती है माइक्रो लैब्स ने, और इसके साथ साथ इसका नाम Dolo 650 इसलिए है क्योंकि ये ब्रांड नेम है, लेकिन अगर मेन इंग्रेडिएंट है इसका Paracetamol, और इसका जो 650 इसीलिए लिखा गया है कि इसी मेडिसिन पर Paracetamol सिंगल कंटेंट है और वो भी 650 mg में है, तो इसीलिए इसका नाम Dolo 650 रख दिया गया है। बात करेंगे दोस्तों कि इसका यूज क्या है। बहुत लोगों को पता है दोस्तों कि Dolo 650 का यूज क्या है, फिर भी हम बता रहे हैं इसका यूज है दोस्तों बुखार को सही करना। जैसे कि Paracetamol का काम ही है, अगर किसी को तेज बुखार है तो उसको सही करे। और इसके साथ साथ दोस्तों इसका और भी अलग अलग बेनिफिट है। अगर इसको सही मात्रा में दिया जाए तो ये एनाल्जेसिक का काम करता है, जिसको हम पेन किलर भी बोलते हैं। मतलब जो बॉडी में जो दर्द होता है दोस्तों ये इसको भी सही करता है, और कभी कभार लो डोज में ये जो बॉडी में सूजन भी आता है उसको भी सही करता है। इसीलिए आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे जो painkillers medicine में Paracetamol भी होता है और वो लो डोज में होता है। बात करेंगे दोस्तों इसका side effects क्या रहेगा। देखिए हर एक मेडिसिन का यूज बहुत ही अच्छा रहता है तो side effects भी रहता है। जैसे कि यहाँ पर अगर इसी मेडिसिन का अगर side effects का बात करेंगे तो एब्डोमिनल पेन हो सकता है, नौसिया या वोमिटिंग हो सकता है, स्किन में रैशेस हो सकता है, इचिंग हो सकता है, और इसके साथ साथ डिजीनेस हो सकता है, सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर आपका मुंह में, जीभ में या गले में सूजन आ सकता है। तो या फिर इसके साथ साथ हो सकता है दोस्तों गैस्ट्रिक इरिटेशन हो सकता है, मतलब पेट में गैस बन सकता है। और ये जो कॉमन है दोस्तों, जो पेट में गैस बनना या ब्लोटिंग होना, तो इसीलिए डॉक्टर हमेशा ये मेडिसिन के साथ साथ आपको गैस्ट्रिक का भी मेडिसिन दे देते हैं। तो दोस्तों अभी बात करेंगे कि इसका डोज क्या है। देखिए वैसे डोज तो अलग अलग रहता है दोस्तों, मतलब बच्चों के लिए अलग रहेगा, बड़ों के लिए अलग रहेगा, और इसके साथ साथ मरीज का जो कंडीशन है उसके हिसाब से भी डॉक्टर डोज को डिसाइड करते हैं। लेकिन इसका जो डोज रहता है 15 mg पर केजी के हिसाब से रहता है, तो इसी हिसाब से डॉक्टर कैलकुलेट करके आपको देते हैं दोस्तों मेडिसिन। लेकिन इसके साथ साथ ये भी ध्यान रखिए, अगर आप ये मेडिसिन ले रहे हो तो 2500 mg से ज्यादा आप इसको नहीं ले सकते हो एक दिन में। मतलब अगर सिंपल भाषा में बोला जाए तो अडल्ट के लिए मैं बता रहा हूं, बच्चों के लिए तो भाई सिरप आता है, लेकिन जो अडल्ट है 18 ईयर से ऊपर है तो उनको दिन में 3 बार ये मेडिसिन दिया जाता है, और वो जो है खाना खाने के बाद दिया जाता है।
और बहुत ही ज्यादा जरूरत पड़े तभी जाके डॉक्टर के रिकमेंड के हिसाब से ही इसको दिन में चार बार दिया जाएगा। लेकिन अगर आप ये मेडिसिन को चार बार देते हो दिन में तो ये बहुत ज्यादा डोज हो जाता है, इसीलिए ज्यादा से ज्यादा इसको डॉक्टर तीन बार ही देते हैं। बहुत ज्यादा इमरजेंसी केस में ही इसको चार बार दिया जाता है। और ध्यान रखिए, ये मेडिसिन अगर आप ले रहे हो तो गैस्ट्रिक का मेडिसिन लेना मत भूलना, नहीं तो आपके पेट में इरिटेशन भी कर सकता है। और इसके साथ साथ दोस्तों अगर बात करेंगे बच्चों के लिए क्या कह रहे हैं, भाई बच्चों के लिए सिरप आता है Paracetamol का, उसको आप यूज कर सकते हो। तो ये जो है दोस्तों पूरे के पूरे इंफॉर्मेशन था। और इसके साथ साथ अगर हम ये बताएंगे कि भाई क्या प्रेग्नेंट वुमेन इसको ले सकते हैं, जी हाँ दोस्तों, प्रेग्नेंट लेडी के लिए Paracetamol ही सही रहता है ज्यादातर। और इसके साथ साथ अगर कोई ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो भी इसको ले सकती है, लेकिन एक बार डॉक्टर से कंफर्म करने के बाद। अगर आप एलर्जिक नहीं हो Paracetamol से तो डेफिनेटली आप इसको ले सकते हो। अभी बात करेंगे कौन कौन ऐसा पेशेंट है जो इसको नहीं ले सकते, जैसे कि किसको लीवर का, लीवर में कोई रोग है, या फिर किसी को शराब का लत है, और इसके साथ साथ किसी को यहाँ पर गुर्दे की बीमारी है, ड्रग एलर्जी है, तो दोस्तों इनको नहीं लेना चाहिए ये मेडिसिन, और या फिर लेने से पहले एक बार डॉक्टर से पूछ लेना चाहिए। तो बस ये वीडियो में इतना ही था। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। फिर भी कुछ डाउट है तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you very much for watching this video.